नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं गोल्ड एमसीएक्स की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने गोल्ड एमसीएक्स का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट trading सेशन में रही और अभी जो करंट Live Market चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल है जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे गोल्ड एमसीएक्स का चार्ट। दोस्तों, लास्ट trading सेशन में हमने देखा कि मार्केट में एक जिस तरीके का एक सेलिंग प्रेशर बना हुआ था, मार्केट ने एक स्ट्रॉन्ग डिप लिया और एकदम से एक रिकवरी हुई और प्राइसेस फिर 51,000 को टच नहीं कर पाए। उसके बहुत करीब पहुँचने के बाद मार्केट में एक थोड़ी सी करेक्शन और तब से लेकर अगर हम आज पूरे दिन का अभी तक का जो सेशन है वो हम कंसिडर करें तो मार्केट ने एक बहुत बारीक रेंज को, एक नैरो रेंज को मार्केट ने होल्ड किया हुआ है और जिसमें प्राइसेस जो है ऊपर या नीचे नहीं जा पा रहे। ऐसा नहीं है कि इस तरीके का सेशन हम सिर्फ आज देख रहे हैं। सिल्वर में इसकी एक्सपेक्टेशन काफ़ी टाइम से थी, गोल्ड में जो ये करेक्शन आई है इसके बाद से इसमें ऐसी एक्सपेक्टेशन होने लग गई है। इतना ज़रूर है कि मार्केट में इस तरीके के इंडिकेशन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते जा रहे हैं दिन ब दिन कि मार्केट का जो सपोर्ट है वो स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। तो कहीं ना कहीं जो गिरावट आ, बनती हुई नज़र आ रही है उसे शायद एक ब्रेक लगता हुआ नज़र आ जाए और जो अभी तक के लिए तो हमारे सामने नज़र आ रहा है एक नैरो रेंज में मार्केट होल्ड होके आगे की तरफ कंटिन्यू करता हुआ, सिर्फ इतना ही है। और आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें मार्केट में एक शार्प सेलिंग आई थी जो दो दिन तक कंटिन्यू रही थी और जिसकी एक्सपेक्टेशन वहीं से होने लग गई थी जब मार्केट 52,200 या 300 के लेवल के आसपास था। वहाँ से 2000 पॉइंट मार्केट ने लगभग करेक्ट कर दिया और अभी के लिए अगर हम तब से अभी तक का मार्केट देख रहे हैं, एक छोटी सी रेंज को मार्केट ने होल्ड किया हुआ है। ये एक अनसर्टेनिटी है कि क्या मार्केट अपनी इस डाउन साइड को कंटिन्यू करेगा। ये यहाँ पर आकर इसका रुकने का एक रीज़न ये भी है कि मार्केट में हम जिस लेवल को कंसिडर कर रहे हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जो मार्केट के लिए ब्रेक करना इतना इजी नहीं होगा। वो लेवल अभी हम डिस्कस करेंगे और हम उसमें कोई चेंज नहीं है जो हम पिछले कई वीडियोस से उस लेवल को डिस्कस करते हुए आ रहे हैं, सेम है लेवल्स में। <clears throat> एक्चुअली हमने आ, जो सैटरडे को संडे को वीडियो अपलोड किया था उसमें और अभी में कोई चेंज नहीं है लेवल्स में। सिर्फ एक चीज़ ये है कि हम किस तरीके से समझ सकते हैं, क्या स्ट्रेटजी रख सकते हैं, अभी सिर्फ इतना ही है। ठीक है, एक छोटी रेंज है जिसे मार्केट ने होल्ड किया हुआ है, तो कहीं ना कहीं ये उस चीज़ में हेल्प करती है, हेल्प करता है ये स्ट्रेटजी कि आगे के लिए हम किस तरीके से ट्रेड लें। अननेसेसरीली किसी ट्रेड, किसी ऐसे ट्रेड में एंटर तो नहीं कर रहे कि प्राइसेस बहुत ऊपर या बहुत नीचे जाने वाले हों, और अगर ऐसा कुछ होता है तो हमें कहाँ पर एग्जिट करने का सोचना चाहिए। यहाँ पर अगर हम देखें तो ये जो एक अपसाइड मूवमेंट आई थी जिसकी एक्सपेक्टेशन तब तक थी जब तक मार्केट यहाँ पर 50,400 के लेवल को होल्ड करके चल रहा था। ये मार्केट ने इससे पहले भी एक लो लगा दिया था 50,410 का, और 400 के लेवल को हम काफ़ी स्ट्रांगली कंसिडर कर रहे थे कि ये अगर ब्रेक हो जाता है इस करेक्शन में तो मार्केट में सेलिंग प्रेशर बन सकता है। ये मार्केट ने स्टॉप लॉस का बहुत अच्छे से काम किया और प्राइसेस जो थे ऊपर चले गए और एक अच्छा प्रॉफिट अगर किसी ने होल्ड किया हुआ था तो उन्हें मिल गया। रीज़न ये रहा था कि गवर्नमेंट ने टैक्सेस या शायद ड्यूटीज़ कुछ बढ़ा दी थी, इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाए थे मेरे ख्याल से, उसकी वजह से मार्केट ऊपर रहा और फिर U S D I N R इसका भी इम्पैक्ट मार्केट में बना रहा। करेक्शन आई, करेक्शन का फिर ये कारण रहा कि सिल्वर के साथ साथ गोल्ड यूएसडी उसमें एक हैवी करेक्शन हमने बनती हुई देखी। अभी तक जो मार्केट कंटिन्यू है, हम गोल्ड यूएस गोल्ड यूएसडी की बात कर रहे हैं, वहाँ पर मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड चल रहा है। साइडवेज ट्रेंड भी क्या चल रहा है, मार्केट अपने आप को लोअर लेवल पे होल्ड करके बैठा हुआ है। जिस वजह से मार्केट ने यहाँ पर प्राइसेस को अभी होल्ड किया हुआ है उसमें ये कारण है कि यूएसडी आईएनआर में लगातार हमें धीरे धीरे प्राइसेस जो हैं वो ऊपर की तरफ मूव करते हुए नजर आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं एक सपोर्ट के तरीके से हम इसे देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ इसमें है ऐसा कुछ नहीं है, अपसाइड मूवमेंट है ऐसा भी कुछ नहीं है, एक साइडवेज ट्रेंड है जो मार्केट अब शायद ब्रेक करने में वापस से और नीचे के लिए वो बहुत मुश्किल रह सकता है। ठीक है, और आगे चलते हैं। तो ये ब्रेक कब होगा उसके लिए अभी हम बात करेंगे। ये देखिए साइडवेज ट्रेंड इसमें लगभग अगर हम सिर्फ इसी रेंज की बात करें पचास से इक्यावन हज़ार के बीच में ये मार्केट ट्रेड कर रहा है और करीब करीब दो महीने से हो चुके हैं। ऊपर जाता है सस्टेन नहीं कर पाता, यहाँ भी और ऊपर गया पर मार्केट बहुत ज़्यादा टाइम के लिए सस्टेन नहीं कर पाया। इस पूरे के पूरे सपोर्ट लेवल को अगर मार्केट ब्रेक कर देता है तो इसमें एक अच्छी सेलिंग हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं गोल्ड के प्राइसेस में आने वाले दिनों में। जो ट्रेंड है वो नीचे की तरफ को कंटिन्यू करना शुरू कर देगा, पर वो कौन से लेवल हैं उन पर अभी हम और डिस्कस करेंगे। एक बार डेली टाइम फ्रेम पे और देख लें, क्योंकि लेवल्स में कोई बड़ा चेंज नहीं है, लेवल सारे वही हैं जो हम डिस्कस कर रहे थे। ऊपर ऊपर, फिर वहाँ से sideways trend, strong sideways trend, ये पूरी एक रेंज है। ऊपर गया सस्टेन नहीं किया, नीचे आया सस्टेन नहीं किया, ऊपर गया सस्टेन नहीं किया, और अभी नीचे आता है या नहीं आता है वो देखना होगा। वापस चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को अब हम डिस्कस कर लेते हैं जो हमारे लिए अब इम्पोर्टेंट है। एक इंट्राडे का सपोर्ट जहाँ पर नज़र आ रहा है वो प्राइस है five zero five five zero. ठीक है, ये प्राइस लगभग यहाँ पर है, ये इंट्राडे का सपोर्ट लेवल है। ये ब्रेक होता है तो आप बाइंग एकदम से ना करें। ठीक है, हो सकता है कि मार्केट आज ही आज में फिर और नीचे के लिए कंटिन्यू करने लगे, पर इसके बाद ये एक सपोर्ट मार्केट मान के चलेगा। ये 366 का एक लो प्राइस इसका लगा था five zero three double six। ठीक है, ये प्राइस मार्केट सपोर्ट के तरीके से मान के चलेगा। ये दोनों के दोनों इंट्राडे बेसिस पे काम कर सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो एक ही लेवल है, साइकोलॉजिकल लेवल भी है और टेक्निकल लेवल भी है, फिफ्टी थाउजेंड का एग्जैक्ट। इसके नीचे कोई भी मार्केट सिंगल डे क्लोजिंग दिखा देता है, चांसेस ये काफ़ी ज़्यादा हो जाएंगे कि प्राइसेस फिर नीचे की तरफ अपने एक मूवमेंट स्टार्ट कर देंगे और नीचे की तरफ कंटिन्यू कर सकते हैं। फिर कहाँ के लेवल्स आएंगे वो अभी कहना काफ़ी मुश्किल है, पर फिफ्टी थाउजेंड का एक साइकोलॉजिकल मार्क बहुत इंपॉर्टेंट है। ऊपर में अगर हम बात करें, अब ये तो हो गए नीचे के लेवल्स, ऊपर में अगर मार्केट आता है तो फिफ्टी वन थाउजेंड का फ़िलहाल के लिए इसके ऊपर मार्केट का सस्टेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक ऐसा नहीं होता तब तक मार्केट में कोई बहुत उम्मीद ना रखें कि प्राइसेस जो है वो ऊपर की तरफ कंटिन्यू रखेंगे। नीचे में ये एक प्राइस हो गया, ऊपर में ये हो गया, ये मार्केट की इंट्राडे रेंज बनी रह सकती है। जब तक इसे ब्रेक नहीं करता मार्केट इस रेंज को होल्ड करेगा। इसे ब्रेक करेगा तो फिर मार्केट अपनी रेंज को एक्सपेंड करने की कोशिश करेगा। फिफ्टी वन थाउजेंड के बाद एक प्राइस है fifty one thousand two hundred twenty, ये नेक्स्ट रेजिस्टेंस आ जाएगा फिफ्टी वन थाउजेंड ब्रेक करते ही, ठीक है। इसके बाद मार्केट में स्ट्रेंथ बढ़ेगी। फिफ्टी वन थाउजेंड के ब्रेक करने के बाद सिर्फ एक होप इस तरीके का नज़र आएगा कि अब इस प्राइस को, ये जो लोएस्ट प्राइस है, इसका ब्रेक करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल जैसा होता जा रहा है, ठीक है। ये एक स्ट्रेंथ लाएगा और इसके बाद जो और नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो है fifty two thousand one hundred. ये तीन प्राइसेस हैं जो ऊपर में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। तो ऊपर के लेवल्स हो गए, नीचे के लेवल्स हो गए, इन्हें हमें ध्यान में रखना चाहिए और इन्हीं के अकॉर्डिंग हमें ट्रेड में अगर हम ध्यान रखें, ध्यान से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी आपका अपना analysis है, जो लेवल्स आपको समझ में आते हैं उनके थ्रू आप ट्रेड कीजिए। और एक चीज़ और है, जब तक मार्केट में कोई एक ट्रेंड स्टार्ट नहीं हो जाता, मेरे हिसाब से आप पोजीशन को कैरी ओवर करते हैं तो कोई बहुत बड़ा बेनिफिट न शायद ना मिले, क्योंकि मार्केट ने जिस तरीके की रेंज को होल्ड किया हुआ है, बहुत ज़्यादा अपसाइड या डाउनसाइड मूवमेंट के तरीके से गैप डाउन या गैप अप ओपनिंग होना मुश्किल लग रहा है। तो ये था मेरा गोल्ड एम सी एक्स पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।